आप सभी स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel I T I daily job update पर। गाइस होगा आपको पता है कि मैं हमारे चैनल पर हर रोज ITI पास आउट छात्रों के लिए दो से तीन वीडियो ITI से निकलने वाली सभी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज की लेकर आता हूं। आज हम बात करने वाले हैं मिश्र धातु निगम लिमिटेड मिधानी की तरफ से ITI पास आउट छात्रों के लिए परमानेंट सरकारी भर्ती निकल कर आ गई है, जो कि होने वाली है काफ़ी काफ़ी शानदार भर्ती। ITI पास आउट छात्रों के लिए बीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी आप लोगों को यहाँ से मिलने वाली है। ये एक परमानेंट भर्ती होने वाली है, ये किसी भी प्रकार से टेन्यू बेसिस या आप लोगों के लिए टेम्परेरी भर्ती नहीं रखी जाने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकर चलता हूँ आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूंगा इस अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर उसे ज्वाइन कर लो, या फिर व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर उसे ज्वाइन कर लो। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब करना। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर उन्हें ज्वाइन कर लो ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। सो गाइस देखिएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मिश्र धातु निगम लिमिटेड और government of India enterprise Miniratna company है, जहां से रिक्वायरमेंट निकाली गई है ITI पास आउट छात्रों के लिए, साथ ही सीनियर टेक्नीशियन के लिए यानी कि जूनियर ऑपरेटिव ट्रेनी और सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनी के लिए रिक्वायरमेंट यहाँ पर है। ITI पास आउट छात्रों के लिए अगर हम बात करें तो जिन छात्रों ने फिटर ट्रेड से ITI किया है उनके लिए यहाँ पर तेरह पोस्टें हैं, जिन छात्रों ने वेल्डर ट्रेड से ITI किया है उनके लिए यहाँ पर दो पोस्टें हैं, और जिन छात्रों ने इलेक्ट्रीशियन से ITI किया है उनके लिए छः पोस्टें हैं। इस प्रकार से यहाँ पर ITI पास आउट छात्रों के लिए लगभग तीस पोस्टें हैं, जिसमें से आप देख रहे हैं तेरह और तेरह और छः और अपर एज लिमिट है तीस साल, तो तेरह और छः आप लोगों की हो जाती है उन्नीस प्लस दो इक्कीस पोस्टें total ITI pass out छात्रों के लिए हो जाती हैं। अपर एज लिमिट यहाँ पर तीस साल रखी गई है और सैलरी जो आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है वो आईडीए पैटर्न पर बीस हज़ार रुपये per month salary starting salary मिलने वाली है। साथ ही सीनियर ऑपरेटिव टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर अपर एज लिमिट पैंतीस साल रखी गई है और यहाँ पर टोटल पोस्ट की बात करें तो तैंतीस पोस्टें यहाँ पर टोटल रखी गई हैं। एक बार फिर से हम देखेंगे क्वालिफिकेशन को, J O T junior operative trainee fitter के लिए जहाँ पर क्वालिफिकेशन जो रखी गई है वो रखी गई है टेंथ प्लस IT आप लोगों का होना चाहिए, और साथ ही टेंथ प्लस IT आप लोगों से मांगा है, national plus national apprenticeship certificate N A C certificate भी ये लोग यहाँ पर मांग रहे हैं। इसके बाद वेल्डर ट्रेड के लिए भी टेंथ प्लस IT आपका वेल्डर ट्रेड से हो, plus N A C national apprenticeship certificate भी आपका हो, और जे ओ टी के इलेक्ट्रीशियन के लिए tenth plus I T I electrician से होना चाहिए और नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट भी आप लोगों से मांगा है। एस ओ टी के लिए जिन छात्रों ने सीनियर ट्रेनी ऑपरेटिव के लिए जो रिक्वायरमेंट है, डिप्लोमा आप लोगों का है मेटलर्जी इंजीनियरिंग से साठ परसेंट मार्क्स के साथ आप लोग पास आउट हैं। मैकेनिकल के लिए मैकेनिकल से डिप्लोमा चाहिए, इलेक्ट्रिकल के लिए इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा जिसे हम बोलते हैं पॉलीटेक्निक आप लोगों ने किया हुआ है तो आप लोग एलिजिबल हैं, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप लोगों का जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो रिटन टेस्ट आप लोगों का होगा, सौ रिकॉन टू एटी फाइव marks और qualification fifteen trade test pass और फेल आप लोगों का रहेगा। टोटल मार्क्स जो है सौ नंबर का आप लोगों का रिटन टेस्ट होने वाला है। रिटन टेस्ट की बात करें Written marks will ninety minute time and no negative marking, यानी कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग आप लोगों का नहीं रहेगा और एक पॉइंट पाँच आवर यानी कि डेढ़ घंटा आप लोगों को इसमें मिलने वाला है। आगे हम देखेंगे ओनली इंडियन सिटीजन में अप्लाई, यानी कि ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट हैं, जो भारतीय नागरिक हैं, वो इसके लिए एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। पूरे भारत के जो छात्र हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट जो है एक ग्यारह दो हज़ार तेईस तक रखी गई है। Last date for submission of online applicants will be एक ग्यारह दो हज़ार तेईस, एक ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आप लोग जो हैं इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे और सारी चीज़ें मैंने जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी इसमें आपको एक एक चीज़ बता दी है। फिर भी कुछ अगर रह जाता है, आपको कुछ भी पूछना है, आपके दिमाग में कुछ भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको जाना होगा मिधानी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। वहां पर कैरियर ऑप्शन में जाने के बाद आप लोगों को फॉर्म को जो है ऑनलाइन फिल करना है, किसी भी प्रकार से फॉर्म को ऑफलाइन यहाँ पर नहीं भरना है। अट्ठारह दस दो हज़ार तेईस से यानी कि इसके फॉर्म जो है आज से स्टार्ट हो गए हैं और एक ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आप लोगों के फॉर्म चलने वाले हैं। फॉर्म को जल्दी अप्लाई कर दीजिएगा। Candidate need not send the hard copy, यानी कि आप लोगों को किसी भी प्रकार से हार्ड कॉपी फॉर्म यहाँ पर सेंड करने की आवश्यकता नहीं है। तो जो भी छात्र एलिजिबल हैं, टोटल तीन ट्रेड है इसमें हो गई हैं आप लोगों की, फीटर, वेल्डर और इलेक्ट्रीशियन। ये छात्र इसमें जरूर से जाइएगा, अप्लाई जरूर से करना। और आज की वीडियो में इतना है गाइस, हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई जॉब अपडेट के साथ जो रहेगी I T I pass out छात्रों के लिए गवर्नमेंट वैकेंसी की सरकारी भर्ती की अपडेट। तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब करना। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक जरूर करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। साथ ही गाइज अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को और व्हाट्सएप ग्रुप को दोनों में से किसी को भी ज्वाइन नहीं किया है तो अभी के अभी जाकर ज्वाइन कर लो, ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। बाय बाय दोस्तों, लव you, take care, जय हिंद, जय भारत।